Hello and welcome to Brrainothon. मैं parrvesh ladha, certified Vedic maths trainer. मैं पिछले 15 साल से vedic maths पढ़ा रहा हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो टॉपिक है what is vedic maths. इस वीडियो में हम देखेंगे कि what is Vedic maths, Vedic maths क्या है, vedic maths आपके बच्चों को क्यों पढ़ाना चाहिए और vedic maths के क्या-क्या बेनिफिट हैं। तो इस वीडियो को स्किप बिल्कुल भी मत करिए, एंड तक देखिए ताकि आपको पूरा कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा vedic maths के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। What is Vedic maths? Vedic mathematics is a collection of techniques और सूत्र। ये vedic maths जो है ना, इसके अंदर सूत्र है। सूत्र का मतलब है फॉर्मूलेज हैं। कितने फॉर्मूलेज हैं इसके अंदर? टोटल 16 सूत्र हैं और 13 सब सूत्र हैं। यानी ये vedic maths जो है पूरे 16 सूत्र पे ही बना हुआ है। जनरल आप देखोगे ना, जो कन्वेंशनल मेथड आप यूज़ करते हो मैथ्स में, वहाँ पे आपको काफ़ी फॉर्मूले याद करने पड़ते हैं। लेकिन vedic maths की एक ये ब्यूटी है कि इसके अंदर आपको सिर्फ और सिर्फ 16 जो मेन सूत्र है वही आपको याद करने हैं, उसी की ही आपको प्रैक्टिस करनी है और आपकी उस सूत्र से कैलकुलेशन जो स्पीड है ना वो बहुत बहुत फास्ट हो जाती है। अब बात आती है कि ये वैदिक मैथमेटिक्स है ना, किसने इसको फाउंड किया था। It was founded by Jagat Guru Shri Bharati Krishna Tirth ji. Jagat Guru Shri Bharati Krishna Tirth ji ने इनको फाउंड किया था। कब फाउंड किया था? ये फाउंड हुआ था 1911 से लेकर 1918 के बीच में ये फाउंड हुआ था। अब बात आती है कि इसके एडवांटेज क्या-क्या है। वैसे vedic maths के बहुत सारे एडवांटेज हैं। आप अगर यंग एज में अपने बच्चे को vedic maths सिखाते हो ना, तो उसकी कैलकुलेशन स्पीड बचपन से ही फास्ट होती जाएगी, सबसे पहले। दूसरा कि आपकी जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए अगर आपका बच्चा अपीयर होता है, वहाँ पे भी vedic maths का बहुत ही ज़्यादा यूज़ होता है। Vedic maths का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि ये आपकी कैलकुलेशन स्पीड जो है ना वो 10 से 15 गुना बढ़ा देता है। यानी कि जो नॉर्मल स्पीड से आप कैलकुलेट करते हो ना, जो कन्वेंशनल मेथड में आप जो स्टेप बाय स्टेप यूज़ करते हो, vedic maths में आपको सिर्फ सिंगल लाइन में ही आंसर आ जाता है और within a fraction of second में आ जाता है। Vedic maths में जनरली एक होता है स्पेसिफिक मेथड और दूसरा होता है जनरल मेथड। दो टाइप की मेथड होती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्पेसिफिक मेथड ही यूज़ की जाती है, नहीं, इसके अंदर जनरल मेथड भी यूज़ की जाती है। मैं आपको एक डेमो करके बताऊंगा कि स्पेसिफिक मेथड क्या है और जनरल मेथड क्या है।
स्पेसिफिक मेथड यानी अगर आपको स्क्वायर फाइंड करना हो और जिसके यूनिट प्लेस पे सिर्फ और सिर्फ फाइव हो तब ही ये मेथड अप्लाई हो सकती है। वो क्या है कि फाइव का स्क्वायर कर दो ट्वेंटी फाइव हो गया, और ये टू के बाद कौन सा नंबर आता है, थ्री आता है, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दो तो सिक्स हो गया, यानी आपका फाइनल आंसर क्या हो जाएगा, सिक्स टू फाइव। अब ये स्पेसिफिक मेथड है, क्यों? क्योंकि ये तभी अप्लाई होगी जब आपके यूनिट प्लेस पे फाइव होगा। लेकिन इसके अंदर जनरल मेथड भी है। जनरल मेथड यानी आप रैंडमली कोई भी दो डिजिट नंबर ले लो, जैसे मैंने ये लिया थर्टी वन का स्क्वायर। सबसे पहले वन का स्क्वायर करो, वन होगा, उसके बाद इस थ्री को मल्टीप्लाई करो वन के साथ और फिर टू के साथ, यानी three into one into two, so three into one three into two six हो गया। और लास्ट स्टेप है ये थ्री का स्क्वायर कर दो, थ्री का स्क्वायर हो जाता है नाइन, तो आपका फाइनल आंसर हो जाएगा नाइन सिक्स वन। देखा आपने, तो इस तरह से स्पेसिफिक मेथड भी आपको मिलेंगे vedic maths में और आपको जनरल मेथड भी मिलेंगे। इन दोनों का कॉम्बिनेशन है vedic maths. दोस्तों अब बात आती है कि एडवांटेज, vedic maths के क्या-क्या बेनिफिट है, इन्फिनाइट बेनिफिट है। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए कि बच्चे की है ना स्पीड बहुत बढ़ जाएगी, फास्ट हो जाएगा कैलकुलेशन। उसके बाद आप देखोगे कि स्पीड एंड accuracy, मतलब जो करता है ना स्पीड के साथ accuracy भी बढ़ेगी, जो भी आंसर उसका होगा वो हंड्रेड परसेंट राइट होगा। ये कंसंट्रेशन और मेमोरी में भी काफ़ी इंप्रूव करता है आपके बच्चे की। उसके अलावा लॉजिकल एंड रीजनिंग कैपेबिलिटी, ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है कि जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं वहाँ पे ये लॉजिकल और रीजनिंग का बहुत ज़्यादा रोल प्ले होता है, तो ये भी एनहेंस हो जाएगी। हमने देखा हुआ है कि बच्चों में काफ़ी फियर रहता है, मैथ्स को लेके एक डर होता है, मैथ्स को लेके एक फोबिया होता है, तो वो जो फोबिया है, वो जो डर है ना, vedic maths से इजीली निकल जाएगा। बच्चों को मैथ्स बहुत पसंद आने लगेगा। और ट्रस्ट मी, मैथ्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप हंड्रेड में से हंड्रेड ला सकते हो। उसके अलावा आपका एकेडमिक परफॉर्मेंस बहुत अच्छा हो जाएगा और आपका कॉन्फिडेंस एंड कॉम्पिटिटिव स्पिरिट भी बढ़ जाएगी। तो दोस्तों अगर आप अपने बच्चे की न्यूमेरिकल एबिलिटी बढ़ाना चाहते हो, लॉजिकल एबिलिटी बना, बढ़ाना चाहते हो, तो आज ही अपने बच्चे को vedic maths सिखाइए, उसकी शिक्षा और जीवन को सही रास्ता दिखाइए। ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें कॉल कर सकते हैं nine zero eight one four six four seven four eight पे। आप चाहें तो हमारी Website विजिट कर सकते हैं W W dot Brrainothon dot com पे। हमारी एक ऐप है, गूगल प्ले स्टोर पे जाएंगे और सिंपली आप Brrainothon लिखेंगे ना तो आपको ये हमारी ऐप मिलेगी, आप वहाँ से ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो I hope आज का वीडियो में आपको समझ आया गया होगा कि vedic maths क्या है, इसके क्या बेनिफिट है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिए। Thank you.